स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल DAKSHTA Academy पर। तो मॉडर्न history सीरीज में हम मैसूर में ब्रिटिश साम्राज्यवादी प्रसार शुरू टॉपिक कर चुके थे और इसके अंतर्गत हमने देखा था कि ब्रिटिश एवं मैसूर के बीच टोटल चार युद्ध हुए, जिसे हम आंग्ल मैसूर युद्ध के नाम से जानते हैं। और इनमें से पहले युद्ध के बारे में हम पिछली वीडियो में कवर कर चुके हैं, जिसमें हमने देखा था कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान जो ब्रिटिश गवर्नर जनरल थे वे आपके लॉर्ड वेरेल्स्ट थे और इस युद्ध में आपके मैसूर की विजय हुई थी और विजय उपरांत मैसूर ने अंग्रेजों के साथ मद्रास की संधि की थी। तो ये हम पिछली वीडियो में कवर कर चुके हैं। तो आज हमें दूसरे, तीसरे और चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में पढ़ना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दूसरे आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि आपका 1780 से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ, तो इसमें इसका सबसे पहले हम देखेंगे कि कारण क्या है, है ना। तो कारण होगा तभी तो युद्ध होगा। तो कारण जो है इसका प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध से ही निकलता है। क्यों? क्योंकि इस युद्ध के दौरान जो मद्रास की संधि की गई थी, इस संधि का अंग्रेजों के द्वारा उल्लंघन किया गया। कैसे? तो 1777, 1771 में जब मराठों ने मैसूर पर हमला किया तो अंग्रेजों ने इसकी सहायता नहीं की, जो कि मद्रास की संधि का उल्लंघन था। अब आपको थोड़ा सा याद दिला दूं मैं, मद्रास की संधि के तहत यह तय किया गया था कि जब कोई तीसरी शक्ति भविष्य में मैसूर या अंग्रेजों पर हमला करती है तो ये एक दूसरे की मदद करेंगे। लेकिन अभी हमने देखा कि मराठा ने जब मैसूर पर हमला किया तो अंग्रेजों ने इनकी मदद नहीं की, जबकि संधि के तहत अंग्रेजों को मैसूर की मदद करनी चाहिए थी। तो ये पहला कारण बनता है कि मैसूर एवं अंग्रेजों के बीच जो है तनावपूर्ण जो, तनावपूर्ण संकट की जो मतलब स्थितियां बनी, जिसकी परिणति आगे चलकर द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध भी हुआ। तो ये था पहला कारण, आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ उसका एक पहला कारण हम देखते हैं। दूसरा कारण हम देखते हैं कि उस समय आपका जो अमेरिकी क्रांति चल रही थी, तो अमेरिकी क्रांति जो विश्व में हमारे चल रही थी उसमें अमेरिका का साथ कौन दे रहा था? अमेरिका का साथ आपका फ्रांस दे रहा था। तो अमेरिका का साथ फ्रांस दे रहा था और फ्रांस के साथ मैसूर के क्या थे? अच्छे संबंध थे। तो मैसूर के फ्रांस के साथ अच्छे संबंध थे और मैसूर के अंतर्गत आपके जो ये एक क्षेत्र है maahe, यहाँ पर आपकी फ्रांसीसी बस्ती थी और फ्रांसीसी बस्ती पर क्या है, अंग्रेजों ने आक्रमण कर दिया था। तो अंग्रेजों ने जब maahe पर आक्रमण किया तो maahe पर आक्रमण कर किया तो हमें पता है कि मैसूर और फ्रांसीसियों के क्या थे, अच्छे संबंध थे, जो कि maahe में इनकी maahe में ये चीज़ क्लियर रखिए आप पहले कि maahe पर आपके फ्रांसीसी बस्ती का शासन था और maahe आपके मैसूर के अंतर्गत आता था। और जब अंग्रेजों ने maahe पर हमला किया तो यह दूसरा कारण था कि अंग्रेजों एवं मैसूर के बीच क्या है, तनावपूर्ण संकट हुए। क्यों? क्योंकि जो आपके फ्रांसीसी बस्ती जो कि maahe में स्थापित थी, इनके साथ मैसूर के अच्छे संबंध थे। और जब अंग्रेज इसी क्षेत्र पर आक्रमण करेंगे तो स्वाभाविक है कि मैसूर को अच्छा नहीं लगेगा। और यह दूसरा कारण था कि इन दोनों के बीच फिर से तनावपूर्ण जो है आपके स्थितियां बनी। और जब आगे चलकर हमने देखा कि अमेरिका में जब आपकी अमेरिकी क्रांति चल रही थी तो इस दौरान जो आपकी अमेरिकी क्रांति के दौरान फ्रांस अमेरिका का साथ दे रहा था, किसके विरुद्ध? ब्रिटिश के विरुद्ध। तो जब ब्रिटिश के विरुद्ध फ्रांस अमेरिका का साथ दे रहा था और वहीं भारत में भी मैसूर के साथ फ्रांसीसियों के अच्छे संबंध थे, तो यह एक पूरी संकटपूर्ण स्थिति बनी हुई थी अंग्रेजों के लिए। अगर हम देखें तो राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर या सत्रह सौ अस्सी से इक्यासी के दौरान अंग्रेजों के लिए एक संकटपूर्ण स्थिति थी। कैसे? अगर हम राष्ट्रीय स्तर पर देखें तो राष्ट्रीय स्तर पर मराठा के साथ भी अंग्रेजों के मतलब युद्ध चल रहे थे, उनके साथ भी इनके अच्छे संबंध नहीं थे। इसके अलावा जो इनके यहाँ पे बॉम्बे एवं बंगाल में जो इनके ब्रिटिश अधिकारी थे उनके बीच भी मतभेद व्याप्त था। तो राष्ट्रीय स्तर पर मराठा के साथ भी इनके अच्छे संबंध नहीं थे और मैसूर के साथ तो इनका जो है विवाद चल ही रहे थे। और इसी तरह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अमेरिका के साथ जब अमेरिकी क्रांति हो गई, अमेरिका का साथ दे रहा था फ्रांस, जिसका फ्रांस के मैसूर के साथ अच्छे संबंध बने हुए थे। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब अमेरिका ब्रिटिश के संगुल से मुक्त हो गया, यानी कि अमेरिका को स्वतंत्रता प्राप्त हो गई, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम पूर्ण होने के पश्चात कई ऐसे अन्य देश भी थे जो कि ब्रिटिश के विरुद्ध बिगुल फूंक चुके थे, यानी कि वे भी अब अपने अपने जो देशों को मुक्त कराने चाहते थे ब्रिटिश के अंतर्गत जो पहले से थे। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी ब्रिटिश को एक अपनी संप्रभुता जो जमा रहे थे उसको खतरा बना हुआ था, है ना, क्योंकि अमेरिका पहले स्वतंत्र हो चुका था। उसके बाद जो हॉलैंड, स्पेन जैसे देश हैं ये भी अब ब्रिटिश के विरुद्ध बिगुल फूंक चुके थे। तो ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ब्रिटिश के विरुद्ध क्या थी, एक स्थिति थी। लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर हमारे राष्ट्रीय स्तर पर भी हमने देखा कि मराठा भी इनके विरुद्ध थे, उसके अलावा मैसूर के साथ भी इनके निरंतर संघर्ष जा, जा निरंतर संघर्ष चालू थे। और इसी तरह जो अंग्रेजों के विरुद्ध जो मैसूर, मराठा एवं निजाम का भी एक त्रिगुट बना, किसके विरुद्ध? अंग्रेजों के विरुद्ध। तो यह जो आपका 1780 से 1781 का जो दौर था, यह एक संकटपूर्ण दौर था ब्रिटिश के लिए, राष्ट्रीय स्तर पर भी और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी, है ना। तो आगे चलकर हम देखते हैं कि जब आपके सॉरी तो द्वितीय आंग्ल मैसूर के युद्ध के दौरान हम देखते हैं कि इस दौरान अंग्रेजों के गवर्नर जनरल कौन थे? वॉरेन हेस्टिंग्स ने। और वॉरेन हेस्टिंग्स एक बहुत रणनीतिपूर्ण मतलब व्यक्ति थे, बहुत आ, मतलब आप कह सकते हैं कि बहुत आ, ऐसी कूटनीति बनाते थे जिसके कोई भेद भी ना पाए, है ना। तो विकट से विकट परिस्थितियों को ये सरल बना देते थे। और यहाँ जो 1780 से 1781 में यह दौर अंग्रेजों के लिए कुछ इस तरह का ही बना हुआ था और इस संकटपूर्ण दौर का भी लॉर्ड हेस्टिंग्स ने एक सरल समाधान निकाल लिया। उन्होंने सबसे पहले तो क्या किया कि जो त्रिगुट बन चुका था मैसूर, मराठा और निज़ाम का, इसे तोड़ दिया। यानी कि मराठा और निज़ाम को क्या किया, सबसे पहले अपनी तरफ कर लिया, है ना। तो मराठा और निज़ाम को अपनी तरफ इन्होंने किया और उसके बाद जब द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ, यानी कि अंग्रेज़ों एवं मैसूर के बीच युद्ध हुआ, तो इन्होंने क्या किया, मैसूर को पराजित कर दिया। तो यह था आपका द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध युद्ध के बारे में, जिसमें रणनीतिपूर्ण रूप से किसने काम किया था, वॉरेन हेस्टिंग्स ने, जिसने अंग्रेज़ों को 1780 से 1781 के जो बीच की जो संकटपूर्ण स्थिति थी, जिसमें लग रहा था कि अंग्रेज अब पंगु हो जाएंगे, कि उनके राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दोनों पर ऐसी ऐसी स्थितियां बन चुकी थी जो कि इनके विरुद्ध थी, लेकिन इस स्थिति का भी इन्होंने अच्छे से सामना किया। और सबसे पहले तो क्या किया, मराठा और निज़ाम जो कि मैसूर के साथ मिल गए थे, इनको पहले अपनी तरफ किया और फिर मैसूर को द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में पराजित कर दिया। और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान ही 1782 में जो हैदर अली है उनकी मृत्यु हो गई थी। और हैदर अली की मृत्यु के बाद आप शासक कौन बने आपके, टीपू सुल्तान, जो कि हैदर अली के पुत्र थे। और एक और चीज आप नोट कर लें कि मराठा को इन्होंने इस युद्ध से अलग कर दिया था, कौन सी संधि के तहत, यहाँ लिख लिया आप, सालबाई की संधि। सालबाई की संधि के बारे में जब हम मराठा के बारे में पढ़ेंगे आगे, उसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, लेकिन अभी आप यह जान लें केवल कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध से मराठा को उन्होंने किस संधि से अलग किया, सालबाई की संधि के तहत। तो सालबाई की संधि के तहत इन्होंने मराठा को युद्ध से अलग कर दिया और टीपू सुल्तान से इन्होंने आगे चलकर 1784 ईस्वी में जब इन्होंने द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जीत लिया था, उसके उपरांत 1784 में हैदर अली के पुत्र टीपू सुल्तान जब शासक बना तो इनसे कौन सी संधि की, मंगलोर की संधि की। क्लियर?
तो ये था आपका द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में। और इस युद्ध के तहत आपको क्या है, मंगलोर की संधि के तहत अंग्रेजों ने क्या कहा कि अंग्रेजों को मैसूर के अंतर्गत क्या है, व्यापारिक अधिकार मिल गए थे कि आप मैसूर के अंतर्गत आप व्यापार कर सकते हो। तो ये था आपके मंगलोर की संधि के तहत। और इसी के साथ ब्रिटिश ने मैसूर को भी यह दोबारा से आश्वासन दिया कि अगर आपके ऊपर कोई तीसरी शक्ति हमला करती है तो हम आपको सहायता देंगे। तो ये था आपका मंगलोर की संधि के तहत। इसमें मुख्य जो है आपका यह था कि अब अंग्रेजों को मैसूर में व्यापार करने का अधिकार प्राप्त हो गया था। तो ये था दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध, जिसमें आपके गवर्नर जनरल थे आपके लॉर्ड लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स। अब तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध है आपका, जो कि कब हुआ, 1790 से 1792 ईस्वी के दौरान। इसके भी पहले हम कारण देखते हैं कि इसके यह युद्ध होने का कारण क्या था। तो इस युद्ध का मुख्य कारण था कि जो आपका मैसूर है, मैसूर के निरंतर फ्रांसीसियों से अच्छे संबंध बने हुए थे, है ना। तो अभी भी मैसूर में जो आपका शासक टीपू सुल्तान है, और टीपू सुल्तान के फ्रांसीसियों से अच्छे संबंध थे, जो कि अंग्रेजों के आंखों में एक कांटे की तरह चुभ रहा था। तो ये एक तो एक कारण था पहला। दूसरा कारण जो मुख्य है वह है आपका कि मैसूर ने आपके traavankore के क्षेत्र पर आक्रमण कर दिया था, और traavankore जो है आपका क्या था, आपका ब्रिटिश संरक्षित क्षेत्र था। और ब्रिटिश संरक्षित क्षेत्र पर जब मैसूर ने हमला कर दिया तो स्वाभाविक था कि इन दोनों के बीच बीच मतभेद होना अब अवश्यंभावी हो गया और तीसरा आपका आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ। तो तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान जो आपके ब्रिटिश गवर्नर जनरल थे वे थे आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस। और लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इस युद्ध के उपरांत जो मैसूर के साथ संधि की वह थी आपकी shreerangpattnam. तो shreerangpattnam की संधि, shreerangpattnam आपको बता दूं, shreerangpattnam आपकी जो है tipu सुल्तान ने अपनी राजधानी बनाई थी। इसके बारे में हम आगे भी बात करेंगे। तो shreerangpattnam की संधि मैसूर के साथ अंग्रेजों ने की, और इस संधि के तहत क्या कहा गया कि इस संधि के तहत tipu सुल्तान को कहा गया कि आप जो है अपने राज्य का आधा क्षेत्र हमें देंगे। अब एक चीज यहाँ पर पेचीदा है कि अगर अंग्रेज चाहें तो पूरा मैसूर का क्षेत्र अपने अंतर्गत ले सकते थे। उससे पहले आपको बता दूं कि तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में अंग्रेजों का जो साथ था मराठा एवं निजाम दोनों ने दिया था, है ना। तो मराठा और निजाम दोनों ने ही तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में मैसूर के विरुद्ध अंग्रेजों का साथ दिया था और इसमें विजय आपके अंग्रेजों की हुई। और विजय के उपरांत अगर अंग्रेज चाहे तो पूरे मैसूर पर अपना जो है क्षेत्र अपना स्थापित कर चुके थे, कर सकते थे, पूरे मैसूर को अपने अंतर्गत ले सकते थे। लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। इन्होंने एक कूटनीतिक के चाल चली आप कह सकते हैं। इन्होंने क्या किया कि मैसूर के केवल आधे क्षेत्र को अपने अंतर्गत रखा और आधे क्षेत्र के अंतर्गत ही थोड़ा थोड़ा जो क्षेत्र है आपके किसको दे दिया, मराठा एवं निजाम को भी दे दिया। क्यों? क्योंकि यह जरूरी हो गया था, क्योंकि मराठा और निजाम ने युद्ध में अंग्रेजों का साथ दिया था और इन्हें इस क्षेत्र का कुछ प्रतिशत देना आवश्यक था। और इस, इसके साथ ही अंग्रेजों ने टीपू सुल्तान पर क्या है आपके तीन करोड़ का जो जुर्माना भी लगा दिया है ना। तो युद्ध हर्जाने के रूप में टीपू सुल्तान पर तीन करोड़ का हर्जाना लगाया और इसी तरह जो टीपू सुल्तान के दो पुत्र थे उन्हें अपने अधिकार में ले लिया, अपने मतलब अपने उनको अपने अंतर्गत बंदी बना लिया। दो टीपू सुल्तान के दो पुत्रों को इस युद्ध के उपरांत अंग्रेजों ने बंदी बना लिया था और तीन करोड़ जो रुपए हैं टीपू सुल्तान पर हर्जाने के रूप में लगा दिए। उसके अलावा अंग्रेजों ने एक यहाँ पर ऐतिहासिक वाक्यांश कहा है, क्या उन्होंने कहा कि हमने अपने शत्रुओं को शक्तिशाली बनाए बिना अपने जो दुश्मन को कमजोर कर दिया। तो इनके जो मित्र थे इस युद्ध में कौन थे? मराठा और निजाम, है ना। और शत्रु कौन था? मैसूर यानी कि टीपू सुल्तान। तो शत्रु को तो कमजोर कर ही दिया है, लेकिन इन्होंने ऐसा क्यों कहा कि अपने मित्रों को शक्तिशाली बनाए बिना? क्योंकि मित्र ये आपके मराठा और निजाम, अगर ये अंग्रेज क्या करते, पूरे अगर आप मैसूर क्षेत्र पर अपना जो स्थापित अपना शासन स्थापित कर लेते तो पूरे क्षेत्र में से इन्हें मराठा और निजाम का जो क्षेत्र है इनको भी देना पड़ता। और इस दौरान इन्हें क्या था, बड़ा बड़ा क्षेत्र यानी कि काफ़ी अधिक मात्रा में इन्हें क्षेत्र मराठा और निजाम को देना पड़ता, जो कि आगे चलकर इनके ही विरुद्ध क्या है आक्रमण कर सकते थे, है ना। तो बड़ा क्षेत्र देने में अंग्रेजों का ही क्या था, थोड़ा घाटा था, इसलिए इन्होंने क्या किया कि पहले ही मैसूर के केवल आधे क्षेत्र पर नियंत्रण किया। उन्होंने सोचा हम आगे ही चलकर पूरे क्षेत्र पर नियंत्रण आगे चलकर करेंगे, लेकिन अभी हमारे साथ क्या है, मराठा और निजाम भी है जिन्हें हमें थोड़ा क्षेत्र देना पड़ेगा। तो अगर हम आधे क्षेत्र पर ही आक्रमण करते हैं, आधे क्षेत्र पर ही अपना अधिकार पाते हैं, तो आधे क्षेत्र में से ही थोड़ा थोड़ा क्षेत्र इन्हें देना पड़ेगा, और अगर बड़े क्षेत्र पर सत्ता स्थापित करेंगे तो बड़ा क्षेत्र इन्हें देना पड़ेगा। तो इसलिए आपके ब्रिटिश अधिकारी कॉर्नवालिस ने कहा है इस युद्ध के बाद कि हमने अपने मित्रों को शक्तिशाली बनाए बिना अपने शत्रु को पंगु या कमजोर बना दिया। तो ये था आपका तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, जिसमें आपके टीपू सुल्तान के साथ shreerangpattnam की संधि की गई, है ना। तो ये था तीसरा युद्ध। उसके बाद है आपका चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध, जो कि आपके 1799 ईस्वी में हुआ। तो चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध कि 1799 ईस्वी में हुआ, इसका कारण क्या था? और इस युद्ध के दौरान जो आपके गवर्नर जनरल थे वे थे आपके लॉर्ड वेलेजली।
तो इसका जो पहला कारण तो वही था आपका कि जो मैसूर के आपके अभी भी इस तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद भी अंग्रेजों के साथ जो अंग्रे सॉरी मैसूर के यानी कि टीपू सुल्तान के फ्रांसीसियों के साथ निरंतर अच्छे संबंध बने हुए थे, है ना। और इसी तरह अगर हम यूरोप की बात करें तो विश्व में विश्व में नेपोलियन नेपोलियन ने मिस्र का अभियान शुरू कर दिया था। तो इन्हें जब विश्व पर स्तर पर हम देखते हैं कि नेपोलियन ने मिस्र का अभियान शुरू कर दिया था और इसी दौरान अंग्रेज़ों को भी चिंता हुई कि कहीं भारतीय उपनिवेश भी हमारे जो कब्जे से न छूट जाए, है ना। क्योंकि देखते हैं कि अमेरिका जो था पहले ही अंग्रेज़ों के नियंत्रण से स्वतंत्र हो चुका था और अब हमें यह संकट मंडरा था मंडरा रहा था अंग्रेज़ों के सिर पर कहीं भारतीय उपनिवेश भी जो है अंग्रेज़ों के हाथ से न चला जाए। और क्योंकि जो हम देखते हैं कि विश्व स्तर पर नेपोलियन मिस्र का अभियान कर चुका था, तो इसी संकट के दौरान अंग्रेजों ने सोचा कि चूंकि पहले ही जो मैसूर जो क्षेत्र है एक विवादित क्षेत्र बना हुआ है, क्योंकि मैसूर किसका साथ दे रहा है, फ्रांसीसियों का साथ दे रहा है, और फ्रांसीसियों और टीपू सुल्तान के अच्छे संबंध पहले से ही हैं, उनके संबंध हमारे साथ बहुत खराब हैं, और दूसरा उन्हें अपने उपनिवेश यानी कि भारतीय उपनिवेश के जाने का भी खतरा बना हुआ था। इसलिए लॉर्ड वेलेजली केवल एक मौका देख रहा था कि किसी तरह आप मैसूर पर हमला किया जा सके ताकि मैसूर को अपने नियंत्रण में लिया जा सके। इसी दौरान वेलेजली ने मैसूर पर यह आरोप लगाया कि मैसूर मराठा, निजाम एवं फ्रांसीसियों के साथ मिलकर क्या है, उनके अगेंस्ट एक षड्यंत्र बना रहा है ना। तो ये एक उसे मौका मिल गया आक्रमण करने का, और इसी आरोप के तहत जो अंग्रेजों ने मैसूर पर हमला कर दिया, जो कि आपका चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध कहलाया। और इस युद्ध में आपका टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई, और मृत्यु के बाद अंग्रेजों ने अब मैसूर के एक छोटे से क्षेत्र पर मैसूर के छोटे से क्षेत्र पर वडियार वंश के, वडियार वंश अगर आपको शायद याद होगा, हमने पिछली वीडियो में स्टार्टिंग में पढ़ा था कि मैसूर में पहले किसका शासन था आपके, वडियार वंश का ही शासन था, जिसमें हमने देखा था कि शासक कौन थे आपके, चिक्का कृष्ण राज थे। तो जब चतुर्थ आंग्ल मैसूर के युद्ध के दौरान जब अंग्रेजों की विजय होगी और टीपू सुल्तान की मृत्यु होगी, तो उन्होंने मैसूर के छोटे से क्षेत्र पर वडियार वंश के दो वर्षीय बालक का वहां पर शासन स्थापित कर दिया। ठीक है, अब आप यहाँ पर शासन संभालेंगे, और केवल कितनी वर्ष का बालक था वह, दो वर्षीय बालक।
तो वडियार वंश के दो वर्षीय बालक को यहाँ पर अपनी गद्दी पर बिठा दिया एक छोटे से क्षेत्र की, मैसूर के एक छोटे से क्षेत्र पर, और इससे कौन सी संधि कर ली? वेलेजली ने सहायक संधि कर ली। तो ये था आपका पूरा दूसरा, तीसरा और चौथा aangal maisoor yuddh, जिसके बाद में हम देखते हैं कि पहले aangal maisoor yuddh में तो हमने देखा कि मैसूर की विजय हुई, और बाकी दूसरे, तीसरे और चौथे तीनों युद्ध में किसकी विजय हुई है? आपके अंग्रेजों की विजय हुई है, जिसके उपरांत अंत में अंग्रेजों ने पूर्णतः मैसूर पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था। तो ये था aangal maisoor yuddh के बारे में। अब थोड़ा सा हम tipu sultan के बारे में देख लेते हैं, काफी पूछ, कई बार पूछ लिया जाता है tipu sultan के बारे में भी। तो tipu sultan जो है आपका मैसूर का शासक सबसे पहले तो कब बना आपका? 1782 ईस्वी में, और जो कि हैदर अली के पुत्र थे। और tipu sultan ने tipu sultan ने shreerangpattnam में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था। तो ये याद रखें, shreerangpattnam में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया। इसके अलावा tipu sultan ने jaicobin group, तो यह jaicobin group की एक सदस्यता ग्रहण की। jaicobin group क्या है? यह फ्रांसीसियों के द्वारा बनाया गया ग्रुप था जिसकी सदस्यता tipu sultan ने प्राप्त की। और tipu sultan ने ही एक फ्रांसीसी नागरिक, यानी कि एक tipu sultan ने एक उपाधि ग्रहण की, कौन सी? नागरिक टीपू, जिसका मतलब क्या था कि उन्होंने उपाधि ग्रहण की कि वे जो है आपके फ्रांसीसी नागरिक की। तो नागरिक टीपू जो कि एक फ्रांसीसी उपाधि है वह tipu sultan ने ग्रहण की। और फ्रांसीसियों के ही एक ग्रुप jaicobin group को भी tipu sultan ने क्या है इसमें ऐड हो गए थे, इसकी सदस्यता प्राप्त कर ली थी। इसके अलावा जो एक महत्वपूर्ण बात जो tipu sultan के द्वारा कही गई, उन्होंने कहा कि आपका जो आर्थिक आधार है वह शासन, जो आपका सैनिक आधार का मतलब मुख्य नींव है, यानी कि अगर आपका आर्थिक आधार मजबूत है तो आपकी जो सैन्य शक्ति होगी वह भी मजबूत होगी। तो यह tipu sultan के द्वारा कहा गया और इसी के तहत उन्होंने सबसे पहले जो अपनी सैनिक क्षमता थी उसे मजबूत किया और अपने सैनिकों को यूरोपियन पद्धति के तहत उन्हें प्रशिक्षण दिया। और इसी के अंतर्गत हम देखते हैं कि tipu sultan ने भी यूरोपियों की तरह ही इन्होंने भी व्यापार करना शुरू कर दिया था और व्यापारिक बस्तियों की स्थापना के लिए इन्होंने अपने अधिकारियों को दूर-दूर देशों में दूत के रूप में भेजा। तो ये था आपका tipu sultan के बारे में, जिन्होंने स्वतंत्रता का वृक्ष shreerangpattnam में लगाया, फ्रांसीसी ग्रुप jaicobin group की सदस्यता प्राप्त की, नागरिक टीपू की उपाधि ग्रहण की और इसी के साथ इन्होंने अप-, इसी के साथ इन्होंने जो एक अपने सैनिकों को यूरोपीय पद्धति यूरोपीय पद्धति से युक्त किया, जिनका कहना था कि अगर आप सैनिक आधार को मजबूत बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको आर्थिक आधार को मजबूत करना होगा। तो ये था पूरा आपका मैसूर में ब्रिटिश साम्राज्यवादी प्रसार, जिसके बारे में हमने आज की वीडियो में पूरा कवर कर लिया है। आज के बारे में बस इतना ही। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अगली वीडियो में। Thank you, thank you so much.